नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Online Selling Tips. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि CONFIRMED ORDER जो हो चुके होते हैं, कंफर्म्ड जो ऑर्डर प्लेस्ड हो चुके होते हैं, वो ऑर्डर कैंसिल क्यों होते हैं आखिरकार? क्योंकि जब भी सेलर्स चेक करते होंगे अपने हैंडओवर टैब में या न्यू टैब में, रात में कुछ ऑर्डर शो कर रहे होते हैं, सुबह तक वो उसमें से दो चार छः आठ दस कैंसिल हो जाते हैं और वो कहता है यार रात को तो कुछ और ऑर्डर शो कर रहे थे, अभी अब कम शो कर रहे हैं। तो ऐसा होता क्यों है दोस्तों, आज हम उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें दोनों साइड की गलती होती है, कभी-कभी सेलर्स की भी होती है, कभी-कभी फ्लिपकार्ट की भी और कभी-कभी कस्टमर्स की भी। तो आप ये समझिएगा कि इसमें आप क्या कर सकते हैं और क्या करना चाहते हैं। ठीक है दोस्तों, जान लेते हैं इसके की पॉइंट्स क्या-क्या होते हैं और उसी के साथ-साथ हम बात करते हैं कि ऐसे इसको कैसे हम सुधार सकते हैं या इसको हम कैसे इससे बच सकते हैं। पहली बात मैं आपको बता दूं, जैसे फ्लिपकार्ट है वैसी अमेजॉन, स्नैपडील, पेटीएम, शॉपक्लूज, ये सब ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे काम करती हैं, अपनी वेबसाइट पे काम करती हैं और उसी के साथ साथ कस्टमर बेस बढ़ाती हैं दिन रात करके, अपनी पब्लिसिटी करती हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर इनके साथ अटैच हो सके। क्या होता है, जैसे सेलर्स जो हैं, एक न्यू सेलर अगर आप मानिए फ्लिपकार्ट के प्लेटफॉर्म पे आता है, अमेजॉन के प्लेटफॉर्म पे आता है और वो इन्वेंट्री अपडेट करता है, तो अब वो इन्वेंट्री गलती से अपडेट कर देता है टेन सपोज कीजिए, लेकिन उसके पास अभी उतना स्टॉक नहीं होता, उसके पास स्टॉक होता है एक दो तीन पीस होता है। तो अब उन्होंने तो फ्लिपकार्ट ने तो ऑर्डर लगवा दी दस, दस ऑर्डर सेलर के पास आ गए, बट उसके पास उतना स्टॉक नहीं, उतनी इन्वेंट्री नहीं होती है, तो उसको वो एमपी कैंसिलेशन करके कैंसिल कराना पड़ता है। ये एक तो ये रीज़न हो गया कि ऑर्डर कैंसिल हो जाता है सेलर की तरफ से। दूसरा होता है फ्लिपकार्ट की तरफ से ये कि जैसे आप मान लीजिए आपने इन्वेंट्री अपडेट करी ट्वेंटी, अब फ्लिपकार्ट या अमेजॉन ने कर दी two hundred, by technical issue कुछ भी मान लीजिए, तो अब उससे क्या होगा, सेलर के पास तो ऑर्डर कॉन्टिन्यूसली रात भर आते रहेंगे, सुबह तक जो वो चेक करेगा कहेगा मेरे पास तो ट्वेंटी पीस पड़े थे, अब यहाँ पे आए पड़े सिक्सटी ऑर्डर, सेवेंटी ऑर्डर्स। अब वो डिस्पैच कैसे करेगा जब उसके पास उतना स्टॉक ही नहीं होगा, तो उसके लिए दोबारा टिकट रेस करेगा, कहेगा मैंने इतना स्टॉक अपडेट करा था बट इतने ऑर्डर्स आ गए हैं, तो फ्लिपकार्ट उतने बाकी के रिमेनिंग ऑर्डर्स को कैंसिल करेगा और उसी के साथ साथ आगे के लिए टिकट भी रेस कर देगा कि यार ऐसा है कभी फ्यूचर में नहीं होना चाहिए। ये चीज़ भी हो सकती है फ्लिपकार्ट के द्वारा, क्योंकि टेक्निकल इश्यूज हर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे होते हैं, क्योंकि अब एक ह्यूमन एरर होती है दोस्तों। अब ये मान लीजिए ऐसा तो है नहीं कि हर चीज़ परफेक्ट होती है, ये सोचिएगा। थर्ड इशू कस्टमर बेस की साइड से भी होते हैं, काफ़ी सारे होते हैं कस्टमर बेस की साइड से। जैसे कस्टमर ने रात को ऑर्डर किया बट उसको कुछ भी नहीं चाहिए, उसने ऑर्डर कर दिया, जैसे ही सेलर ने ऑर्डर डिस्पैच पर डाला कस्टमर ने वो ऑर्डर कैंसिल कर दिया, मतलब हैंड ओवर पर डाला कस्टमर ने ऑर्डर कैंसिल कर दिया। ये हो जाते हैं दोस्तों फेक कस्टमर्स।
दूसरे इसी में रॉन्ग प्रोडक्ट क्या होता है, इसमें रॉन्ग प्रोडक्ट इशू कस्टमर की साइड से क्या होता है, कस्टमर ने मंगवाया जैसे शूज़, उसके पास वो ऑर्डर डिलीवर हो गया, पर डिलीवर होने के बाद उसने वो वाला ऑर्डर बदल के कुछ और आइटम रॉन्ग उसमें डाल दी प्रोडक्ट में, मतलब शूज़ रख लिए और अपनी तरफ़ से कुछ और डाल दी और कहा कि मेरे पास रॉन्ग आइटम आई है। ठीक है दोस्तों, अब वो रॉन्ग आइटम एक्सेप्ट अगर फ्लिपकार्ट, अमेजॉन या स्नैपडील वगैरह कर लेते हैं कि यार ये सेलर की गलती है तो ये सेलर का टोटल लॉस होगा, और अब वो आगे से सेलर फिर क्लेम डालेगा फ्लिपकार्ट को कि यार मेरे को, मैंने तो सही प्रोडक्ट भेजा था कस्टमर के पास, गलत कैसे चला गया। ठीक है दोस्तों, कभी कभी ऐसा भी होता है, क्योंकि कभी ये भी है दोस्तों कि हमेशा तो सेलर की गलती नहीं होती है, हमेशा कंपनी की गलती नहीं होती है, कभी कभी कस्टमर की साइड से भी होता है कि वो जो है अपनी साइड से भी कुछ चेंजेस ला सकते हैं, कुछ प्रोडक्ट अपने से रख सकते हैं और दूसरा बदल के दे सकते हैं वापस रिटर्न में। ठीक है दोस्तों, एक तो ये इशू हो गया। और एक मेनली जो नई वेबसाइट्स आती हैं, जैसे मार्केट में आप देख रहे होगे फेसबुक पे भी आती हैं उनकी एड्स, इंस्टा पे भी आती है उनकी एड्स आती है कि जैसे उन जो टी शर्ट आप नॉर्मल प्राइस में देखते हो, जैसे सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड की टी शर्ट वो दे रहे होते हैं वन फिफ्टी की, हंड्रेड की टी शर्ट दे रहे होते हैं। अब वो टी शर्ट देते हैं इतने प्राइस कम की, इतने कम प्राइस की देते हैं, और उसी के साथ साथ उस पर लिख भी देते हैं कि ऑफ़र इतने से इतने तब तक का वैलिड है, तो आप जल्द से जल्द ऑर्डर प्लेस करें। तो कस्टमर क्या होता है, जल्द से जल्द उसी टी शर्ट के लिए ऑर्डर कर देता है। अब वो ऑर्डर कर देता है तो वो उसकी पेमेंट भी पहले कर देता है, क्योंकि अगर उसमें प्रीपेड पेमेंट होती है तो, क्योंकि अभी तो वैसे भी कोविड का टाइम चल रहा है, कोई भी सीओडी जल्दी से ले नहीं रहा है। अब कस्टमर ने वो प्रीपेड में पेमेंट भी कर दी। अब क्या होता है, वो ऑर्डर दो से तीन दिन बाद कैंसिल हो जाता है। अब उसकी पेमेंट भी कंपनी के पास चली गई है। अब कंपनी के पास पेमेंट जाने के बाद क्या होगा कि कंपनी अपने आप को एंगेज रखेगी उस कस्टमर के साथ, और कस्टमर चार से छः दिन तक उन्हीं कंपनी के साथ एंगेज रहेगा। तो अब उसके दिमाग में उस कंपनी का नाम बैठ जाएगा, यार चाहे वो नेगेटिव क्यों ना इम्पैक्ट करे उसको, चाहे वो उसी की पब्लिसिटी क्यों ना करे। और ये ही दोस्तों होती हैं, जैसे नई नई कंपनीज आती हैं उनकी यही मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होती है कि अगर एक कस्टमर के साथ ऐसा हुआ है तो वो दो से चार जनों को ये चीज़ बताएगा, वो वहाँ से और ज़्यादा फैलाएगा अपनी बात को। तो अब मैं आपसे ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर कैसी भी कंपनी अगर आपको बता रही है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कोई ट्रस्टेड कंपनी से ही ऑर्डर कीजिए, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म से ऑर्डर कीजिए, जिससे आपको कोई तकलीफ ना हो। क्योंकि ऐसी कंपनीज काफ़ी सारी आ रही हैं मार्केट में जो 600 का माल सौ रुपये में दे रही हैं या 500 का माल सौ रुपये में दे रही हैं। तो आप उन पे ट्रस्ट ना करते हुए कोई अच्छी ट्रस्ट वर्दी ई कॉमर्स वेबसाइट पर ट्रस्ट करें, जिससे आगे जाके आपको कोई दिक्कत ना हो रिटर्न फेस करने में। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आगे भी रिटर्न इशू भी होते हैं उनमें कि हम क्यों एक्सेप्ट करें आपका, ऐसे भी सवाल खड़े किए जाते हैं। लेकिन जो आपको पता है कौन सी कंपनी से अच्छे रिटर्न और जल्द से जल्द रिटर्न हो सकते हैं, तो आप वहाँ से आप ऑर्डर प्लेस किया करें। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। साथ ही और भी कोई इश्यूज हो तो ज़रूर बताइएगा। आपने कोई सवाल हो, जवाब हो, आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। Thank you so much. Online selling tips.